Hello, good morning students. Welcome in my video lecture of computer graphics BCA fifth semester. पिछले लेक्चर में हमने पढ़ा था डिस्प्ले प्रोसेसर्स के बारे में, डिस्प्ले प्रोसेसर क्या होते हैं उनके बारे में पढ़ा था। नया टॉपिक है हमारा character generation. In this topic we discuss about the character generation in computer graphics. Let's start. Usually characters are generated by hardware. आपने देखा होगा अक्सर प्राय जो करेक्टर हैं वो हार्डवेयर के द्वारा जनरेट किए जाते हैं। अब हार्डवेयर के द्वारा कैसे किए जाते हैं ये आपको पता ही होगा, नहीं तो मैं बताता हूँ। देखिए, मान लीजिए कोई भी करेक्टर हमें जनरेट करना है, करेक्टर तो कुछ भी लेटर नंबर कुछ भी हो सकता है, करेक्टर हमें जनरेट करता है तो हम क्या करते हैं, डिस्प्ले करना हो अगर मॉनिटर पे तो हम कीबोर्ड से उसे प्रेस करेंगे तो वो मॉनिटर पे हमारा डिस्प्ले होगा। तो कीबोर्ड भी क्या है, हार्डवेयर है, और मॉनिटर भी हमारा हार्डवेयर है। <clears throat> तो प्राय जो है और यूजुअली जो है जो हार्डवेयर के द्वारा ही करेक्टर जनरेट किए जाते हैं। But we can generate और prepare characters by software also. लेकिन सॉफ्टवेयर के द्वारा भी करेक्टर को जनरेट और प्रिपेयर किया जा सकता है या हम कर सकते हैं। ठीक है, <clears throat> वो कैसे आगे ही बताया जाए कैसे करना है। Letters, numbers and other characters are often displayed to labels. ये सारे जो लेटर्स हैं, नंबर्स हैं या अदर करेक्टर वो लेबल में, लेबल से डिस्प्ले होते हैं। ठीक है, and annotate drawing and go give instruction and information to the user. ठीक है, ड्राइंग को एनोटेट करते हैं हम, यूजर्स को इंफॉर्मेशन और इंस्ट्रक्शंस प्रोवाइड कराते हैं या देते हैं। Okay, <clears throat> we can display letters and number in a variety of size, pattern and styles. हम किसी भी लेटर को, किसी भी नंबर को अलग-अलग साइज में, अलग-अलग पैटर्न में, अलग-अलग स्टाइल में डिस्प्ले कर सकते हैं। जैसे कि मान लो आपने एम एस वर्ड देखा होगा, ठीक है, एम एस वर्ड में क्या है, या एक्सेल में या पावर पॉइंट में क्या है, वर्ड आर्ट का एक ऑप्शन आता है, उसमें आप किसी भी स्टाइल में किसी भी करेक्टर को, किसी भी वर्ड को, किसी भी लेटर को आप लिख सकते हैं। फॉन्ट साइज में आप जाके किसी भी अल्फ़ाबेट का, किसी भी लाइन का, किसी भी टेक्स्ट का साइज आप बढ़ा सकते हैं। ओके, और <clears throat> फॉन्ट टाइप में जाकर आप उसकी फॉन्ट की जो स्टाइल होती है उसे चेंज कर सकते हैं। ओके, तो ये तो आपने देखा होगा। इसी तरीके का आप ये सारी चीज़ें कंप्यूटर ग्राफिक्स में भी पॉसिबल हैं। ओके, नेक्स्ट पर आगे बढ़ते हैं। Most of the time times characters are builds into the graphic display devices usually as hardware but sometime through software. <clears throat> Most ज़्यादातर टाइम जो कंप्यूटर ग्राफिक डिस्प्ले डिवाइसेस हैं वही करेक्टर को जनरेट करती हैं या बनाती हैं, लेकिन समटाइम सॉफ्टवेयर के द्वारा भी करेक्टर बिल्ड किए जाते हैं। ओके, अब देखते हैं ये बिल्ड करने के कितने मेथड हैं, उनके बारे में पढ़ते हैं। There are three basic methods of character generation. Character generation के तीन बेसिक मेथड्स हैं। फर्स्ट is stroke method और वेक्टर Character Generation मेथड। पहला मेथड है स्ट्रोक मेथड और इसे कहते हैं वेक्टर Character Generation मेथड, ठीक है, ये भी कहते हैं। Second one is dot matrix और bitmap method, clear. Next one is starburst method. तीन मेथड हैं। अब बात करते हैं सबसे पहले मेथड स्ट्रोक मेथड और वेक्टर Character Generation मेथड के बारे में। <clears throat> इसमें क्या होता है, स्ट्रोक मेथड क्या है? This method uses small line segment to generate a character. किसी करेक्टर को जनरेट करने के लिए स्मॉल लाइन मेथड का यूज इसमें किया जाता है, ठीक है। और, और दूसरी तरह और क्या कह सकते हैं, this method creates character by using a set of line segment. Line segment का सेट <clears throat> यूज करके करेक्टर हमारा जनरेट किया जाता है। Next, the small series of line segment are drawn like a stroke of a pen to form a character as shown. अब फिगर में हम देखेंगे कैसे एक सेगमेंट को तैयार किया गया। आइए देखते हैं। <clears throat> मान लीजिए ए हमें प्रेस करना है तो ए कैसे क्रिएट होगा, तो इसका जो सेगमेंट होगा लाइन का वो किस डायरेक्शन का होगा ये शो करना है इसमें। किस तरीके से स्ट्रोक, ये लाइन इससे इस डायरेक्शन में, फिर ये डायरेक्शन यहाँ से ट्रांसफ़र होके यहाँ तक जाएगा <clears throat> और ये यहाँ आएगा, और ये लाइन यहाँ से स्टार्ट पॉइंट होके देखिए <clears throat> अब आप देखिए क्लियर, यहाँ से लाइन सेगमेंट स्टार्ट हुआ, क्लियर। ये लाइन को क्रिएट किया इसने ए के लिए। फिर सेकंड वन, फर्स्ट लिख सकते हैं numbering, first, second, third and fourth, clear.
फर्स्ट ये लाइन को क्रिएट करा है यहाँ से स्टार्ट होने के बाद। Second one is this line, line segment के बेस पर ही इसमें होता है क्रिएशन, ठीक है। Then third one is this and fourth one is is. इससे क्या हुआ, ए हमारा जो ए अल्फ़ाबेट हमें प्रिंट करना था इस लाइन सेगमेंट के अकॉर्डिंग हमारा ए अल्फ़ाबेट प्रिंट हुआ है। क्लियर? तो ये कहलाता है हमारा स्ट्रोक मेथड। <clears throat> ठीक है, इस फिगर को आप अपने नोट्स में बना लीजिए, स्ट्रोक मेथड। क्लियर? और देखते हैं स्ट्रोक मेथड के बारे में। We can build our own stroke method by using vector generation method as well as line generation method. हम अपना खुद का स्ट्रोक मेथड भी जनरेट कर सकते हैं। क्या यूज़ करके? वेक्टर जनरेशन मेथड यूज़ करके बिल्ड कर सकते हैं, और या फिर <clears throat> उसके साथ लाइन जनरेशन मेथड का यूज़ करके हम अपना स्ट्रोक मेथड बिल्ड कर सकते हैं। Clear? To produce a character we will give a sequence of command. जैसा अभी मैंने बताया था, एक कमांड का सीक्वेंस दिया जाएगा, वो इस तरीके से टर्न होगा, इस तरीके से टर्न होगा। ठीक है, एक कोई भी करेक्टर हमें प्रोड्यूस करना है तो कमांड का एक सीक्वेंस हमें प्रोवाइड कराना होगा। That define, वो क्या डिफाइन करे, the start point. Start point अभी मैंने बताया था कहाँ से स्टार्ट हुआ था वो फिगर, एंड एंड पॉइंट, और उसका एंड पॉइंट भी <clears throat> आपको बताया था। ठीक है, ऑफ the straight line, कि हमें कहाँ से स्ट्रेट लाइन स्टार्ट करनी है और कहाँ स्ट्रेट लाइन एंड करनी है, वो सारी चीज़ें हमें शो करनी होंगी उसमें <clears throat> उस सीक्वेंस में। ठीक है, वो कैसे होंगी? By calling a line drawing algorithm, line drawing algorithm के द्वारा। Here it is necessary to decide which line segment are needed for each character. और ये भी ज़रूरी होना चाहिए, ये डिसाइडेड होना चाहिए, डिसाइड करना कि लाइन सेगमेंट के कौन से पार्ट को करेक्टर की ज़रूरत है, ईच करेक्टर को लाइन सेगमेंट के <clears throat> line segment. Here it is necessary to decide, ये भी डिसाइड होना चाहिए विच कौन सा लाइन सेगमेंट किस करेक्टर के लिए, जो भी करेक्टर हैं, जितने करेक्टर हैं उनके लिए कौन कौन से लाइन सेगमेंट हमारे ज़रूरी है। And then drawing this segment using line drawing algorithm, और उसके बाद लाइन ड्राइंग एल्गोरिथम के बाद <clears throat> use करके हम इसे क्रिएट करेंगे, ड्रॉ करेंगे। ठीक है, <clears throat> clear है? ये मैं समझता हूँ ये पॉइंट आपको समझ में नहीं आया, दोबारा मैं इसे बता देता हूँ। मान लीजिए जैसे मैं मुझे ए प्रिंट करना था, अभी मैंने ए प्रिंट किया था, उसमें क्या किया था, हमने एक कमांड दी थी, एक सीक्वेंस बनाया था कमांड का, कहाँ से स्टार्ट होगा कहाँ से एंड होगा, और वो कैसा हुआ था देखिए, टू तो ए टू प्रोड्यूस ए करेक्टर, एक करेक्टर प्रोड्यूस करने के लिए we will give a sequence of command, हम कमांड्स का एक सीक्वेंस प्रोवाइड कराएंगे।
एल्गोरिथम को दैट डिफाइन, उसमें क्या क्या होगा, the start point and the end point of the straight line. Straight line का स्टार्ट पॉइंट भी होगा और एंड पॉइंट, यानी स्ट्रेट लाइन कहाँ से स्टार्ट हो और कहाँ ख़त्म हो, ये हमें उस सीक्वेंस में डिफाइन करना होगा। क्लियर। पहला ऑप्शन क्या होगा, by calling a line drawing algorithm. एक लाइन ड्राइंग एल्गोरिथम कॉल करके हम ये <clears throat> कमांड सीक्वेंस तैयार करेंगे। इसमें क्या होगा, here it is necessary to decide, और ये भी बहुत ज़रूरी है डिसाइड करना कि कौन सा विच लाइन सेगमेंट, कौन सा लाइन सेगमेंट ज़रूरी है ईच करेक्टर, प्रत्येक करेक्टर के लिए कौन सा लाइन सेगमेंट ज़रूरी है ये भी डिसाइड होना चाहिए। एंड देन उसके बाद क्या होगा, drawing this segment using line drawing algorithm, और उसके बाद लाइन ड्राइंग एल्गोरिथम यूज़ करके <clears throat> इस सेगमेंट को क्रिएट या ड्रॉ किया जाता है। ठीक है, next this method support scaling of the character, character के स्केलिंग को भी सपोर्ट करता है ये मेथड। ठीक है, it does this by changing the length of the line segment. और ये कैसा होता है करेक्टर की स्केलिंग, लाइन सेगमेंट की लेंथ को चेंज करके। ठीक है, जो हमने करेक्टर ड्राइंग के लिए लाइन सेगमेंट लिया है उसकी लेंथ को चेंज करके हम करेक्टर की स्केलिंग करते हैं इस मेथड में। क्लियर। तो ये हमारा पहला मेथड था स्ट्रोक मेथड। <clears throat> स्ट्रोक मेथड मैं समझता हूँ क्लियर होगा। इसमें जो है स्मॉल लाइन सेगमेंट के आधार पर कैरेक्टर जनरेट किया जाता है। क्लियर। और फिगर भी हमने आपको बताया था। क्लियर। स्ट्रोक मेथड में अब ये मैंने फिगर बताया था आपको कैसे जनरेट किया जाता है, start point and end point. Clear. यहाँ से लाइन सेगमेंट, लाइन एल्गोरिथम जो होगी वहाँ यहाँ से पहली लाइन क्रिएट करेगी, देन सेकंड लाइन, फिर third line and fourth line, यहाँ जाके एंड हो जाएगी। ठीक है, <clears throat> ये स्ट्रक्चर से क्लियर हो जाएगा कि स्ट्रोक मेथड होता क्या है। क्लियर है। तो ये था हमारा पहला मेथड फॉर <clears throat> Character Generation. इसके बाद सेकंड मेथड और थर्ड मेथड हमारा जो है वो नेक्स्ट लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे। इस लेक्चर में फ़िलहाल इतना ही। मैं समझता हूँ ये आपको क्लियर हो गया होगा। <clears throat> ओके, थैंक यू स्टूडेंट्स।